Welcome back to my channel. तो आज मैं आप सबके लिए लेके आ गई हूँ आलू और गोभी की बहुत ही मसालेदार और टेस्टी सी सब्ज़ी। तो इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान होने वाला है। यहाँ आप ले लेंगे जार, उसमें ऐड कर देंगे एक गांठ लहसुन का, अदरक छील के एक इंच के करीब और एक प्याज। तो उसको रफली चॉप करके ऐड कर देंगे और इसमें ऐड कर देंगे सब्ज़ी मसाला। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच के करीब सब्ज़ी मसाला ऐड किया है और उसके बाद ज़रा सा पानी डालने के बाद इसका इस तरह से पेस्ट बना लेंगे। और यहाँ पे कढ़ाई में ऐड कर देंगे मस्टर्ड ऑयल, आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे इसमें ऐड कर देंगे गोभी। गोभी को मैंने थोड़ा सा बॉइल्ड कर लिया था और उसके बाद इसमें ऐड किया है थोड़ा सा ड्राई करने के बाद। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने गोभी को फ्राई करना स्टार्ट कर दिया है। फ्लेम हमारा लो टू मीडियम रहेगा। और यहाँ पे मेरा गोभी जो है आफ्टर फाइव मिनट्स ये यहाँ पे गोल्डन कलर का हो गया था तो मैंने इसको प्लेट में निकाल लिया था। और यहाँ पे कढ़ाई में मैंने ऐड कर दिया था मेथी। अगर आपको तेल थोड़ा कम लगे तो आप इसमें थोड़ा और तेल ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे आधा चॉप किया हुआ प्याज और पीसा हुआ मसाला। तो मसाला ऐड करने के टाइम आप ध्यान रखें कि आपका फ्लेम जो रहेगा वो लो रहेगा, नहीं तो ये ऊपर उछलने लगता है। और यहाँ पे ऐड कर देंगे एक कटा हुआ टमाटर और सारी ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे। और नमक ऐड करने के बाद यहाँ पे ले लेंगे हल्दी। तो यहाँ पे हल्दी नमक ऐड करने के बाद फ्लेम हम लो टू मीडियम कर लेंगे और उसी फ्लेम के अकॉर्डिंग हम अपने मसाले को फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसमें ऐड कर दिया सूखा मिर्चा। मिर्चा स्टार्टिंग में मैंने नहीं ऐड किया था और यहाँ पे ऐड कर देंगे आप मिर्चा पाउडर और उसके बाद सारी ही चीज़ों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। मसाला हमारा अच्छे से भुन जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं मसाले में से तेल छोड़ गया है। तो बस आप इसमें ऐड कर देंगे बॉइल्ड किया हुआ कटा हुआ आलू। तो यहाँ पे मैंने बॉइल्ड आलू को बॉईल कर लिया था और उसको इस तरह से कट करने के बाद इसमें ऐड कर देंगे और यहाँ ऐड कर देंगे फ्राई किया हुआ गोभी। बस सारी ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे कि मसाला और गोभी आलू जो भी है सारी चीज़ें अच्छे से लटपटी सी हो जाएं और यहाँ पे इसको ढक देंगे। और आफ्टर फाइव मिनट्स आप देख सकते हैं मसाले के साथ हमारा जो सब्ज़ी है थोड़ा पक गया था, तब इसमें ऐड कर देंगे पानी। पानी आप अपने अकॉर्डिंग अपना आपको जितना ग्रेवी रखना है उसके अकॉर्डिंग लेंगे। तो यहाँ पे मेरा जो सब्ज़ी है उसमें मैंने पानी ऐड किया, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसको मिक्स करते करते और इस अब फ्लेम जो है ना हम थोड़ा हाई कर लेंगे। तो हाई फ्लेम पे इसको ढक के बहुत ही अच्छे से पकाएंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारी जो सब्ज़ी है वो उबलने लगी है और हमारी ग्रेवी भी थोड़ी गाढ़ी हो गई है। तो बस पाँच मिनट के बाद आप देखेंगे कि हमारी सब्ज़ी कुछ इस तरह से बन के रेडी हुई है। तो देख सकते हैं बहुत ही आसानी से आपने ये सब्ज़ी बना ली। और गेस्ट आए या फिर ऐसे कभी कुछ चटपटा खाने का मन करे तो ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट करें।